नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSM PG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, हम लोग AGP geography NET JRF का सेट पेपर हल कर रहे हैं, जिसमें हमने 2018 के आए हुए Geography के क्वेश्चनों को लेकर के चल रहे हैं, जिसमें हमने पिछले वीडियो में 20 क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं आगे जो बचे हुए क्वेश्चन हैं उनके बारे में। तो आपका इक्कीसवें नंबर का जो प्रश्न है उसमें एक तरफ महासागर की खाई है, दूसरी तरफ उसमें गहराई दी गई है। ठीक है, ये आपका इक्कीसवां क्वेश्चन है। एक तरफ महासागर की खाई दी गई है यानी कि ओशन ट्रेंचेस दी गई हैं, और दूसरी तरफ गहराई दी गई है। ट्रेंच आपके किसी भी महासागर के सबसे गहरे भाग होते हैं। ठीक है, तो ये आपका कूट वाला सवाल है। तो इसमें अगर आपको एक दो पता होते हैं तो उसी के अनुसार आप क्वेश्चनों पर जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि टोंगा सबसे अत्यधिक गहरा है, ठीक है, कितना है? दस आठ सौ अस्सी है। यानी कि अगर एक का तीन सही है तो हम देखेंगे एक का तीन किस में सही है, तो एक का तीन आपका दूसरे विकल्प में सही है और किसी में नहीं मिल रहा है। ठीक है, तो आपका सीधे सीधे आंसर मिल गया। यानी कि एक क्वेश्चन अगर आपको पता है एक का आंसर, तो आपको बाकी पता होने की कोई ज़रूरत नहीं, सीधे सीधे आंसर मिल गया आपका। ठीक है, तो अब हम और भी देख लेते हैं। जैसे क्यूराइल कमचटका का दस पाँच सौ है, फिलीपींस का दस पाँच सौ चालीस और रोमांच गर्त ये सतहत्तर साठ है। दोस्तों ये आपके क्वेश्चन बनते हैं इसलिए आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो आप इसे एटलस में भी देख सकते हैं। तो आपका विकल्प नंबर दूसरा सही है। ठीक है, टोंगा की गहराई दस आठ सौ बयासी है। आपको दोस्तों ये भी पता होना चाहिए कि है कहाँ पर, तो ये दक्षिणी प्रशांत महासागर में है। ठीक है, क्यूराइल जिसकी गहराई दस चार सौ अंठानवे है, ये उत्तरी प्रशांत महासागर में है। ठीक है, कमचटका ये भी उत्तरी प्रशांत महासागर में है। ठीक है, सॉरी फिलीपींस ये आपका उत्तरी प्रशांत महासागर में, रोमांस आपका दक्षिणी अटलांटिक महासागर में है। ठीक है, इसके अलावा कुछ और गर्त भी आपको यहाँ पे दिखाई बताए गए हैं, उन्हें भी आप याद रखेंगे। जैसे प्रशांत महासागर के प्रमुख गर्त और ट्रेंच, क्यूराइल प्रशांत महासागर में, जापान गर्त, ये तो नाम से पता चल जाएगा आपको। मिंडनाओ गर्त, दोस्तों ये जो हम हाईलाइट करते जा रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं आपके हमेशा। तो क्यूराइल गर्त, मिंडनाओ गर्त, मेरियाना ट्रेंच तो आपको पता ही है, विश्व का सबसे गहरा गर्त यही है। इसे मेरियाना ट्रेंच को चैलेंजर गर्त, ये विश्व का सबसे गहरा गर्त है, चैलेंजर गर्त के नाम से भी जान, जाना जाता है। दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूं कि चैलेंजर कटक आपका अटलांटिक महासागर में है, जबकि चैलेंजर गर्त आपका प्रशांत महासागर में है, ये भी आप याद रखेंगे। टोंगा गर्त, ठीक है, कार्माडेक गर्त, ग्वाटेमाला गर्त, पेरू गर्त, चिली गर्त, टास करोरा गर्त, रिचर्ड गर्त, मरे गर्त भी आपसे पूछा जाता है दोस्तों, नैरो गर्त, रेक्यू गर्त, ठीक है, ब्रुक गर्त भी पूछा जाता है, बेली गर्त, प्लैनेट गर्त भी पूछा जाता है दोस्तों, एल्यूशन गर्त भी पूछा जाता है, फिलीपींस गर्त, स्क्वायर गर्त, Bougainville trench, New Hebride trench, Nancy trench व आर्कटिक ट्रेंच। ठीक है दोस्तों, तो जिनमें गोले लगे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, और बाकी जिनमें नहीं भी लगे वो भी इम्पोर्टेंट है। तो इसे आप एटलस में एक बार अगर एटलस में देख करके उन्हें हाईलाइट कर लेंगे तो ये चीज़ें आपको आसानी से याद हो जाएंगी। ठीक है दोस्तों, और इसमें आपको ये भी याद रखना है कि कौन उत्तरी प्रशांत महासागर में है और कौन दक्षिणी प्रशांत महासागर में, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं आपसे। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। अटलांटिक महासागर के कुछ गर्त बताए गए हैं आपको, इसमें भी आपको याद रखना होगा कि उत्तरी अटलांटिक में कौन है और दक्षिणी अटलांटिक में कौन है। तो नरेश गर्त, प्योर प्यूर्टोरिको गर्त, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट है आपके। प्यूर्टोरिको गर्त को मिलवंकी गर्त भी कहते हैं। रोमांश गर्त जो अभी पूछा है इस क्वेश्चन में भी, ठीक है, सैंडविच गर्त, रोमसे गर्त, ठीक है, तो ये आपके महत्वपूर्ण गर्त हैं। केमन गर्त, वाल्डविका गर्त, बुचानान गर्त, मोशले गर्त व चुन गर्त, ये सब अटलांटिक महासागर हैं। हिंद महासागर में आपका सुंडा गर्त, ठीक है, जावा गर्त व डिस्कवरी गर्त, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके। वाटर्न गर्त भी है, तो इसे भी आप याद रखेंगे। ठीक है, एटलस में ज़रूर देख लीजिएगा और एटलस में जहाँ पर ये गर्त हो वहाँ पर गोला मार लीजिएगा, हाईलाइट कर लीजिएगा उसे। ठीक है, तो ये आपको आसानी होगी। और मैंने आपको बताया कि उत्तरी अटलांटिक में और ये दक्षिणी, यानी कि उत्तरी दक्षिणी आपको याद रखना है, ये कौन उत्तरी महासागर में है, कौन दक्षिणी महासागर में। यहाँ से क्वेश्चन भी बनते हैं आपके। अगला क्वेश्चन है आपका बाईसवां नंबर, निम्नलिखित में से स्वमंडल यानी होमोस्फीयर में सापेक्षता रूप से अक्रिय नाइट्रोजन के विशाल भंडार का मुख्य स्रोत कौन सा है? ठीक है, यानी कि नाइट्रोजन का या which which one of the following is the main source for a vast reservoir of relatively inert nitrogen in homosphere. Homosphere और हेट्रोस्फीयर, जब हम वायुमंडल को दो भागों में बांटते हैं तो होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर के नाम से जानते हैं। ठीक है, होमोस्फीयर में आपका आ जाता है क्षोभ मंडल, समताप मंडल और मध्य मंडल आ जाता है, जबकि आपका जो विषम मंडल है उसमें आपका नाइट्रोजन मंडल, सॉरी आपके तीन चार मंडल आ जाते हैं वहाँ पे, जैसे हाइड्रोजन मंडल, हीलियम मंडल, ऑक्सीजन मंडल, नाइट्रोजन मंडल। तो उसमें पूछ रहा है आपसे कि नाइट्रोजन का सबसे विशाल भंडार कौन सा है। ठीक है, तो अगर आप इन दोस्तों क्वेश्चनों पर जाएंगे तो आप वैसे भी आंसर तक पहुंच सकते हैं। जैसे जीवाश्म ईंधन जलाते हैं जब, तो क्या निकलता है आपका? कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड बहुत ज़्यादा निकलती है। जब वैश्विक ऊष्मन होता है तो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड काम करती है। ठीक है, अम्ल वर्षा में आपके सी एच फोर या सल्फर डाइऑक्साइड काम करती है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड काम करती है। ठीक है, तो एक ही कोई विकल्प आपका बनता है ज्वालामुखी गतिविधियाँ, यानी कि ज्वालामुखी विस्फोट से सबसे ज़्यादा आपकी नाइट्रोजन, अक्रिय नाइट्रोजन निकलती है। ठीक है, तो आपका विकल्प ए सही है। ठीक है दोस्तों, विकल्प ए सही है। और इसके बाद इसकी व्याख्या को भी बताया गया है कि पृथ्वी के वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर के स्वमंडल यानी होमोस्फेयर के संगठन में प्रमुख गैसें हैं। ठीक है, जब हम एटमॉस्फेयर पढ़ते हैं तो उसमें आपकी दो चीज़ें आती हैं, संगठन और संरचना। संगठन का मतलब होता है कि वायुमंडल किन चीज़ों से मिलकर बना है, और संरचना का मतलब है कि कौन-कौन सी परतें हैं। तो संगठन में आपको पता है कि गैसें पाई जाती हैं, धूल कण और जलवाष्प होते हैं, जबकि संरचना में आपका क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, आयन मंडल, बाह्य मंडल, ये मंडल आते हैं आपके। तो गैसें कौन सी हैं? गैसें कौन सी हैं, यानी कि पहले तो आपको वायुमंडल ही पता होना चाहिए। तो वायुमंडल पृथ्वी के चारों ओर गैसों का समूह आपका वायुमंडल कहलाता है। तो उसमें सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन है अठहत्तर दशमलव जीरो चौरासी परसेंट, ऑक्सीजन बीस दशमलव चौरानवे परसेंट, आर्गन जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन परसेंट। नाइट्रोजन के विशाल भंडार का स्रोत ज्वालामुखी गतिविधियां हैं। ठीक है, तो ऑक्सीजन का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? प्रकाश संश्लेषण, ठीक है। आर्गन एक अक्रिय गैस है जो रेडियो एक्टिव क्षय के दौरान उत्पन्न होती है। तो ये आपको याद रखना है कि आर्गन कहाँ से निकलती है, तो रेडियो एक्टिव तत्वों के क्षय होने से। जबकि कार्बन डाइऑक्साइड जीवों के उपापचय के दौरान श्वसन के द्वारा उत्पन्न होती है। यानी कि जीवों, जैसे कि हम ही, हम एक जीव ही हैं अगर, तो हम सांस लेते हैं तो सांस लेते हैं जब तो हम ऑक्सीजन को लेते हैं, ठीक है, और जब बाहर छोड़ते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। पेड़ पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तेईसवें नंबर का क्वेश्चन है आपका, ये प्लेट टेक्टोनिक्स से संबंधित क्वेश्चन आपका है कि नाजका प्लेट किस दिशा की ओर बढ़ रही है, यानी in which of the following direction the Nazca plate is moving, ठीक है। तो आपको प्लेटें, आपने अगर प्लेट, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ी है तो उसमें आपको प्लेटें दो प्रकार की बताई गई हैं, बड़ी प्लेटें और गौण प्लेटें, ठीक है। तो ये आपकी गौण प्लेट है, नाजका प्लेट गौण प्लेट है, और ये दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट के पास पाई जाती है, और इसके जो बढ़ने की दिशा है तो वो पूर्व दिशा की ओर है, यानी कि ऐसे बढ़ रही है। यानी कि ये अगर दक्षिणी अमेरिका है, यहाँ पर अगर नाजका प्लेट है तो नाजका प्लेट आपकी पूर्व की ओर बढ़ रही है। इसका आंसर होगा पहला, ठीक है। इस प्लेट में दिखाया गया है आपको नाजका प्लेट की गति की दिशा पूर्व की ओर है, वास्तविक रूप से इसका गति की दिशा दक्षिण पूर्व है, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि केवल पूर्व ही है, पूर्व में ही जा रही है, दक्षिण पूर्व में इस प्रकार से जा रही है, ठीक है। और अगर हम सीमा की बात करें तो आपको पता है कि तीन प्रकार की सीमाएं होती हैं आपकी। एक अपसारी सीमा होती है, एक अभिसारी सीमा होती है, ठीक है, और एक आपकी संरक्षी सीमा होती है। तो नाजका प्लेट दक्षिण पूर्व की ओर बढ़ रही है और ये अभिसारी सीमा का उदाहरण है, यानी यह दक्षिणी अमेरिका की जो बड़ी प्लेट है उसके नीचे जा रही है, ठीक है। इसी कारण यहाँ पर इस भाग में एंडीज पर्वत का निर्माण हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। विश्व की सबसे जो लंबी पर्वत श्रृंखला है वो एंडीज है, वो नाजका प्लेट के दक्षिण अमेरिकन प्लेट के नीचे जाने के कारण ही इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, आपका ये चौबीसवें नंबर का क्वेश्चन है।
इसमें पूछा गया है आपकी कि भूमि से समुद्र तक वेलांचल में निम्नलिखित अनुक्रमों में से कौन सा सही है, यानी आपसे जोन पूछे गए हैं, यानी which one of the following sequence is the correct one is littoral zone from land to sea. यानी कि मान लीजिए कि ये भूमि है अगर, और ये महासागर है आपका, तो ये जो तट दिए गए हैं इनका सही क्रम बताना है आपका कि भूमि से सागर की ओर इनका तट कौन सा सही है, ठीक है। तो दोस्तों इसके लिए हमने तो एक सूत्र बनाया था बी एफ नो, ठीक है, बी एफ नो, ठीक है। तो इस ऐसे ट्रिक आप भी कोई बना सकते हैं। तो बी से अब आप ये पहले अक्षर दिए गए हैं उसमें मैच करा लीजिए कि बी किसमें है, ठीक है। इसको हम थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। हम्म, तो बी एफ नो यानी बी से आपका बैक शोर, एफ का मतलब फोर शोर और एन का मतलब नियर शोर और ओ का मतलब एफ शोर, ठीक है। यानी कि अश्च तट, अग्र तट, निकट तट, अपतट। तो आपका पहला विकल्प ही सही है। यानी कि भूमि से जैसे जैसे आप सागर की ओर बढ़ते जाएंगे वहाँ पर पहले बैक शोर मिलेगा, फिर फोर शोर, फिर नियर शोर, फिर ऑफ शोर, ये आपके तट मिलेंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। तो आपका पहला विकल्प सही है, ठीक है। अब हम इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। सागरीय तट एवं किनारा भूमि से समुद्र तक वेलांचल में निम्नलिखित क्रम है: पश्च तट, अग्र तट, निकट तट, अपतट, ठीक है। पश्च तट क्या है? जहाँ पर सागरीय तरंगें आगे बढ़कर पहुँचती है उसे पृष्ठ किनारा यानी बैक शोर कहते हैं। किनारे का यह भाग स्थल की ओर अंतिम सीमा होता है, ठीक है, यानी इसके बाद स्थल शुरू हो जाता है। इसके बाद है अग्रतट आपका, इसे अग्रिम किनारा भी कहते हैं। सागरीय जल जहाँ पर सदैव रहता है उसे अग्रिम किनारा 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 कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर पानी हमेशा ही रहता है। निकट तट या निकट किनारा अग्रिम किनारे एवं सुदूर किनारे यानी अपतट के बीच स्थित होता है, यह निकट तट होता है। अपतट या सुदूर किनारा महाद्वीपीय ढेल ढाल का शेष उथला भाग जो कि सागरीय जल द्वारा आवृत रहता है, बाहरी किनारा या सुदूर किनारा ऑफशोर कहा जाता है, ठीक है। सामान्य तट, व किनारा को प्रायः समानार्थी समझा जाता है, परंतु इसमें पर्याप्त अंतर है। सागरीय किनारे से स्थल की ओर का भाग तट कहा जाता है। ठीक, जो सागरीय किनारा है उससे जो स्थल का भाग है वो तट कहा जाता है। सागरीय किनारा सागर के उस भाग को कहते हैं जो कि सबसे अधिक ज्वारीय जल की सीमा के मध्य होता है। सागरीय किनारे के रेखा यानी शोर लाइन उसे कहते हैं जो किसी भी समय जल तल की सीमा निर्धारित करती है, अर्थात किनारे की रेखा उच्च एवं निम्न ज्वार के मध्य सागरीय जल की स्थल की ओर अंतिम सीमा को प्रदर्शित करती है। इस तरह उच्च तथा निम्न ज्वार के समय किनारे की रेखा बदलती रहती है। ठीक है, आ, इस डायग्राम के माध्यम से भी इसमें दिखाया गया है आपको। ये आपका लैंड है, ठीक है, सबसे ये आपकी तट रेखा है, शोर लाइन है। इसमें आपका पहले back shore, fore shore, near shore, सुदूर किनारा यानी कि ऑफ शोर, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। ट्रिक हमने आपको बताई बी एफ नो, ये आप याद रखेंगे तो इससे आप आसानी से याद हो जाएंगे, बी एफ नो, ठीक है, यानी कि बी एफ नो आप समझ रहे होंगे, तो इस ट्रिक को आप याद रखेंगे, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपका कथन कारण वाला है, ठीक है, असर्शन और रीजन। तो इस क्वेश्चन को हम भी हम देख लेते हैं, ठीक है दोस्तों। अभिकथन यानी कि आपका असर्शन है कि निम्न अक्षांशों में गहरे शीत क्षेत्र में समुद्री जल जमता नहीं है, ठीक है, यानी निम्न अक्षांश आपको पता होना चाहिए। अगर हम ये ग्लोब बनाएं तो जो आपका भूमध्य रेखा के आसपास का क्षेत्र है ये निम्न अक्षांश है, और जो ध्रुवों के आसपास के क्षेत्र होते हैं वो उच्च अक्षांश होते हैं। तो क्या कह रहा है कि निम्न अक्षांशों में गहरे शीत क्षेत्र में समुद्री जल जमता नहीं है, ठीक है, यानी कि सागर के नीचे जब आप जाओगे गहरे शीत क्षेत्र में, यानी सागर के नीचे जब जाओगे तो समुद्री जल जमता नहीं है, ठीक है, वो ये कह रहा है। इसके बाद उसने तर्क क्या दे रहा है, यानी कि रीजन बता रहा है कि गहरा समुद्री जल अपनी उच्च लवणता के कारण तीव्र दबाव के अंदर नहीं रहता, ठीक है, नहीं रहता। जाहिर सी बात है कि अगर उच्च लवणता होगी तो दबाव भी अधिक ही होगा, ठीक है, क्योंकि लवणता और दबाव में सीधा संबंध होता है। हमने पहले भी बताया आपको कि उच्च लवणता तो उच्च लवणता है तो जाहिर सी बात है दबाव भी अधिक होना चाहिए, लेकिन उसने कहा क्या है कि नहीं होता, अंदर नहीं रहता। तो आपका पहला विकल्प दोस्तों सही है और दूसरा आपका गलत है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं कि किस विकल्प में है आपका।
यानी कि तीसरा विकल्प आपका सही है। ठीक है, यानी कि ए सत्य है लेकिन आर आपका असत्य है। ठीक है दोस्तों, निम्न अक्षांशों में गहरे शीत क्षेत्र में लवणता के कारण समुद्री जल जमने नहीं पाता। गहरे समुद्री जल में लवणता तथा गहराई दोनों के कारण तीव्र दबाव रहता है। ठीक है, क्योंकि लवणता और दबाव में सीधा संबंध होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। समुद्री जल में लवणता में विश्वव्यापी भिन्नता का सही औसत परिसर या रेंज निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, तो चौंतीस से सैंतीस प्रतिशत आपका औसत रेंज है। ठीक है दोस्तों, यानी कि विश्व के जितने भी महासागर हैं उनमें चौंतीस प्रतिशत से सैंतीस प्रतिशत के बीच ही औसत लवणता पाई जाती है। तो विभिन्न महासागरों में लवणता की मात्रा सामान्यतः तैंतीस से सैंतीस परसेंट के बीच रहती है, परंतु कुछ स्थलबद्ध, स्थलबद्ध का मतलब चारों तरफ स्थल से घिरे हुए छोटे सागर, खाड़ी, चैनल में लवणता अधिक भी हो सकती है तथा जहाँ स्वच्छ जल की आपूर्ति या हिम की आपूर्ति होती है वहाँ सागरीय लवणता अत्यधिक कम भी होती है, जैसे नदियों के मुहाने पर और उच्च अक्षांशों पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका फिर से कथन कारण वाला ही है। ठीक है, सत्ताईस नंबर का प्रश्न है आपका कि एंट्रोपी, एंट्रोपी अवस्था में ऊर्जा प्रवाह उत्पादन से श्वसन की ओर स्थानांतरित होता है, जिससे ऑक्सीजन की मांग ऑक्सीजन की उपलब्धता से अधिक हो जाती है। ठीक है, कारण है यहाँ पर कि समताप मंडल में ओजोन परत के निःशेषण से त्वचा संबंधी रोग हो जाते हैं। देखो दोस्तों, एक में आपके इन्वायरमेंट की बात की जा रही है, ऑक्सीजन की मांग और उपलब्धता की बात की जा रही है, दूसरे आपके समताप मंडल की बात की जा रही है। तो एक विकल्प तो आपका सीधे सीधे गलत हो जाएगा कि आर ए की व्याख्या नहीं करेगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, आर ए की व्याख्या नहीं करेगा। अब हम एक विकल्प हमने गलत कर दिया। ठीक है, अब दूसरा हम देख लेते हैं कि समताप मंडल ओजोन परत के निःशेषण से त्वचा संबंधी रोग हो सकते हैं, यानी स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन लेयर डिप्लेशन, यानी ओजोन क्षरण की बात कर रहा है, त्वचा संबंधी रोग हो सकते हैं, तो ये बिल्कुल सही है, यानी कि आर आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, तो आर विकल्प जिन जिन में सही है वो गलत तो नहीं हो सकते। ठीक है, तो आपको आपके पास दो विकल्प बचते हैं अब, ठीक है, कि ए सही है, बी आर भी सही है, लेकिन आर सही की व्याख्या कर रहा है, या ए सही है, आ, वो सॉरी ए असत्य है और आर सही है, दो विकल्प ही बचते हैं आपके। तो अब हम पहला विकल्प देख लेते हैं, अगर ये सही है तो फिर व्याख्या ही करेगा, ठीक है। एंट्रोपी अवस्था में ऊर्जा प्रवाह उत्पादन से श्वसन की ओर स्थानांतरित होता है, जिससे ऑक्सीजन की मांग बढ़ जाती है। जाहिर सी बात है, जब स्थानांतरित होगा तो मांग बढ़ेगी ही बढ़ेगी, और जिससे ऑक्सीजन की उपलब्धता भी अधिक हो जाती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन आर ए की व्याख्या नहीं करता क्योंकि उसने ओजोन मंडल की बात की है, ठीक है, यानी कि विकल्प आपका दो सही है, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे ही एनालिसिस करके आपको प्रश्नों के आंसर तक पहुंचना होता है, ठीक है। परफेक्ट चीज़ें नहीं सबको पता होती, लेकिन ऐसे ही पहुंचते हैं आप। इस प्रश्न में एंट्रोपी के स्थान पर यूट्रोफिक होना चाहिए था। देखो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा गलत दिया हुआ है, एंट्रोपी नहीं होना चाहिए, यूट्रोट्रॉफिक होना चाहिए। और यूट्रोट्रॉफिक के आधार पर व्याख्या दिया गया है। झीलों तालाबों में जैविक जैसे मूल मूत्र सीवेज के माध्यम से तथा नाइट्रोजन और फास्फोरस जैसे अजैविक पोषक तत्वों की वृद्धि होने से, ठीक है, यानी कि कोई भी जल है जब उसमें जैविक तत्वों की वृद्धि हो जाती है और नाइट्रोजन और फास्फोरस जैसे अजैविक तत्वों की वृद्धि हो जाती है तो जलीय पौधों और शैवालों की संख्या अत्यधिक बढ़ जाती है, अर्थात झीलों की प्राथमिक उत्पादकता भी बढ़ जाती है, जो कि अभी क्वेश्चन में बताया था उसने, ठीक है। इन जलीय पौधों एवं शैवालों द्वारा श्वसन हेतु ऑक्सीजन की मांग भी जल में घुलित ऑक्सीजन से अधिक हो जाती है, ठीक है, क्योंकि पहले जितनी ऑक्सीजन थी अब संख्या अधिक हो गई तो इस मांग से ज़्यादा उनकी डिमांड हो जाएगी, ठीक है, यानी कि ऑक्सीजन डिमांड इनकी बढ़ जाती है, ठीक है। जबकि अन्य जलीय जीवों हेतु ऑक्सीजन की कमी होने से अन्य जलीय जीव मरने लगते हैं, जिससे जैव विविधता का ह्रास होता है। जल में घुलित ऑक्सीजन की मात्रा अत्यधिक कम हो जाने से अनाक्सीकरण से द्वितीयक प्रदूषक जैसे मीथेन, अमोनिया व हाइड्रोजन सल्फाइड आदि बनने लगते हैं बनने लगते हैं और जल में दुर्गंध आने लगती है और जल पीने योग्य नहीं रह जाता है। इसे सुपोषण या यूट्रोफिकेशन कहते हैं, ठीक है। सुपोषण और यूट्रोफिकेशन आप समझ गए कि किसी भी जल में जैविक तत्वों में वृद्धि हो जाए या अजैविक तत्वों में वृद्धि हो जाए तो जिससे शैवाल वगैरह इसमें बढ़ने लगेंगे, तो इसकी जो ऑक्सीजन है वो कम पड़ने लगेगी, इनकी ऑक्सीजन की डिमांड बढ़ने लगेगी, जिससे जल ये खराब होने लगेगा क्योंकि जीव जंतु मरने लगेंगे, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, यूट्रोफिकेशन कहते हैं, ठीक है।
ओजोन परत, ओजोन परत के क्षरण से सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणें धरती तक नहीं पहुंच पाती, जिससे धरती के तापमान में वृद्धि होती है। ये भी आपसे पूछा, पूछता, पूछा जाता है दोस्तों कि ओजोन परत का काम क्या है, तो ये सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है, ठीक है, जिसका दुष्प्रभाव मानव एवं अन्य जंतुओं, पेड़ पौधों पर पड़ता है। पराबैंगनी किरणें प्रत्यक्ष मानव में कई रोग उत्पन्न करते हैं, जैसे कैंसर, त्वचा संबंधी रोग, आँख का मोतियाबिंद रोग आदि। ठीक है दोस्तों, इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका 28 नंबर, ठीक है, कि सजीव पदार्थों में प्राकृतिक तत्वों के निम्नलिखित समूहों में कौन सा एक पृथ्वी के 99% से ज़्यादा बायोमास यानी जैव भार बनाता है, यानी ऐसे कौन से तत्व हैं जो सबसे अधिक जैव भार बनाते हैं। ठीक है, तो इन विकल्पों में भी दो, दोस्तों देखने से आपको लग रहा होगा कि आपका पहला ही विकल्प सही होगा, क्योंकि हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन यही एक ऐसे तत्व हैं जो पृथ्वी पर 99% बायो-, बायोमास यानी जैव भार को बनाते हैं। ठीक है, तो विकल्प आपका एक ही सही है। सभी जीवित जीवों में समानता छह तत्व उभयनिष्ठ होते हैं, यानी कोई भी जीवित जीव है उसमें छह तत्व प्रमुख रूप से ही पाए जाते हैं, और ये छह तत्व हैं carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, phosphorus और सल्फर, सल्फर। ठीक है, और इन सब में भी सबसे ज़्यादा कौन से हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। ठीक है, इसे चैपनोस यानी चिनोस, चिनॉप्स भी कहते हैं, मतलब CHNOPS, carbon, hydrogen, nitrogen, oxygen, ठीक है, फास्फोरस और सल्फर। ठीक है, ये उनका संक्षिप्त रूप है, तो इसे आप देख सकते हैं। इनमें जीवित जीवों में मुख्यतः हाइड्रोजन, ऑक्सीजन एवं कार्बन पर्याप्त रूप से होता है, जो संपूर्ण पृथ्वी का बायोमास का 99% पूरा करता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन ऊपर लिखा गया है, ये कंसेप्ट भी आप याद रख सकते हैं। समीपस्थ इकाई यानी नेबरहुड संकल्पना क्लीरेंस पेरी ने दी थी। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि भव्य डायनासोर, डिनोसार, सॉरी डायनासोर नहीं है, डिनोसार के परिक्षेपण में निम्नलिखित में से कौन सी एक महत्वपूर्ण परिघटना है? डिनोसार परिक्षेपण। Which one of the following phenomena plays of a vital role in the dispersion of majestic dinosaur? Dinosaur, ठीक है, तो इसे ज्वालामुखी उद्गार ही होता है आपका, सॉरी महाद्वीपीय विस्थापन होता है।
भव्य डिनोसार यानी कि मैजेस्टिक डिनोसार से क्या होता है? महाद्वीपीय विस्थापन यानी कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट होता है, ठीक है। इसकी व्याख्या भी हम थोड़ा देख लेते हैं। विभिन्न पौधों एवं जंतुओं के जीवाश्मों जैसे ग्ले, ग्लोसोप्टेरिस आदि कई महाद्वीपों में पाए जाने के आधार पर सभी महाद्वीपों की दक्षिणी गोलार्ध में एक संलग्न माना गया। बाद के भूगर्भित काल में इस सुपर महाद्वीप पैंजिया के विभाजन के बाद इनका प्रवाह होने से वर्तमान महाद्वीपों की स्थिति आई है। वेगनर का महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत इसी पर आधारित है। डायनासोर का विसरण इसी प्रकार हुआ है, ठीक है। यानी कि जो डायनासोर हैं आपके, उनके विसरण से संबंधित ये घटना है कि डायनासोर का अलग-अलग जगह पाए जाने का प्रमुख कारण क्या है, इसलिए वो महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत बताया गया है, ठीक है। दोस्तों यहाँ से एक क्वेश्चन आपको एक और फैक्ट मिलता है आपका कि जो सभी महाद्वीप थे वो किस महासागर में एक थे। तो यहाँ पर आपको बताया गया है, ठीक है, कि दक्षिणी गोलार्ध में, यानी किस गोलार्ध में एक थे, तो दक्षिणी गोलार्ध में ये संलग्न माने गए हैं, ठीक है, वहीं से उनका प्रवाह हुआ है। और आपको पता है कि जब सभी महाद्वीप एक थे तो उसे हम क्या कहते थे, पैंजिया कहते थे, ठीक है। महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत आपको पता है कि डायनासो सॉरी वेगनर महोदय ने दिया था। अगला क्वेश्चन है आपका कि रियो डी जेनेरियो में 3 से 14 जून उन्नीस सौ बानवे के दौरान पर्यावरण और विकास पर आयोजित यूएन सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? George W Bush, Maurice F Strong, Tony Blair, Rachel Carson, ठीक है। तो ये दोस्तों तो ऐसे प्रश्न हैं कि कि आपको इसका आंसर तो पता होना चाहिए, हम इसमें तुक्का नहीं लगा सकते, ठीक है। तो इसका आंसर दोस्तों आपका है मॉरिस एफ स्ट्रॉन्ग, ठीक है। यानी कि रियो डी जेनेरियो सम्मेलन जो उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, इसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और ये पर्यावरण और विकास को लेकर के प्रथम सम्मेलन था। तो इसकी अध्यक्षता की थी मॉरिस एफ स्ट्रॉन्ग ने, ठीक है। इसकी व्याख्या भी देख लेते हैं। रियो डी जेनेरियो एक ब्राज़ील का शहर है जिसमें जून 3 से 14 उन्नीस सौ बानवे के दौरान पर्यावरण विकास पर आयोजित यूएन सम्मेलन की अध्यक्षता मॉरिस एफ स्ट्रॉन्ग ने की थी, के द्वारा की गई थी, ठीक है। और इसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसे आप याद रखेंगे।
ठीक है दोस्तों, आज के दस क्वेश्चन आपके पूरे होते हैं। ठीक है दोस्तों, और बाकी आने वाले क्वेश्चनों को हम ऐसे ही सीरीज बनाते हुए आगे बढ़ते चले जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।